बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is beta lactam antibiotics. तो प्रीवियस हम वीडियो के अंदर हमने beta lactam antibiotic में पेनिसिलिन और सिफेलोस्पोरिन को कवर किया था। दूसरी beta lactam ड्रग कौन कौन सी होती है? वो होती है एस्ट्रियोनाम, कार्बीपेनिम्स और इसके साथ बीटा लैक्टेमेस इनहिबिटर्स जो कि साइनर्जिस्टिक एक्शन रखते हैं। इनको उनके साथ देती है जो पेनिसिलिन से ससेप्टेबल होती है, जो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती है, जो उसको रेजिस्ट नहीं कर सकते। अब स्टार्ट करते हैं पहले हम अदर beta lactam antibiotic वाले ग्रुप से। पहला है एस्ट्रियोनाम, ठीक है। एस्ट्रियोनाम असल में क्या है? मोनोबैक्टेम है। ये भी beta lactam antibiotic के अंदर आता है। अभी मोनोबैक्टेम वाली वैरायटी के अंदर है तो ये वाला जो होता है ये बीटा लैक्टेमेस एंजाइम से रेजिस्टेंट होता है। स्पेसिफिकली ऐसे बीटा लैक्टेमेस जो प्रोड्यूस होती है क्लेबसेला, जो प्रोड्यूस होती है सूडोमोनास, जो प्रोड्यूस होती है सीरेशिया से, ठीक हो गया। क्लेबसेला और सूडोमोनास आपने यहाँ पे भी देखा था। अब ये पिपारसिलिन और टिकारसिलिन के अंदर जहाँ पे आपको मैंने की के ई पी बताया था, के ई पी, तो यहाँ पर आपने के ई एस रख लेना याद, मतलब ये क्लेबसेला के लिए, सूडोमोनास और सिरेशिया के लिए ये इस्तेमाल होती है मोनोबैक्टेम, लेकिन इसका कोई एक्टिविटी नहीं होती ग्राम पॉजिटिव या एनारोब्स के अगेंस्ट। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसने सेल वाल को इनहिबिट कर देना, इसके सिंथेसिस को इनहिबिट कर देना। किस तरह से ये भी पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन के साथ बाइंड करती है और इसका एक्शन भी साइनर्जिस्ट होता है अमाइनोग्लाइकोसाइड के साथ। इसके बाद देख लेते हैं कार्बीपेनिम्स। कार्बीपेनिम्स ये केमिकली डिफरेंट होती है पेनिसिलिन से, लेकिन इनके पास भी beta lactam रिंग होता है। अब ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसके लिए? ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है ग्राम पॉजिटिव कोकाई, स्पेसिफिकली ऐसा ग्राम पॉजिटिव कोकाई जो पेनिसिलिन और मेथिसिलिन से रेजिस्टेंट होता है, जिसको आप बोलते हो मर्सा या नर्सा, मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस या नेफसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। के साथ साथ पेनिसिलिन रेजिस्टेंट न्यूमोकोकाई, इनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है ग्राम नेगेटिव रोड्स और एनारोब्स के लिए। जबकि ग्राम नेगेटिव यहाँ पर आपने ये एनारोब्स और ग्राम पॉजिटिव इनके अगेंस्ट एस्ट्रियोनाम किसी काम के नहीं होती, कोई एक्टिविटी नहीं होती, लेकिन इसी के अगेंस्ट इसी की एक्टिविटी होती है। किसकी एक्टिविटी होती है? कार्बीपेनिम की। अब सिवाय एर्टीपेनिम के जो बाकी सारी होती है वो सूडोमोनास एरोजिनोजा और अकाइंटोबैक्टर, इनके अगेंस्ट भी इफेक्टिव होती है, मतलब इनके अगेंस्ट भी जाके काम कर सकती होती है। और ये अमाइनोग्लाइकोसाइड के साथ साइनर्जिस्टिक होती है, मतलब अगर आप दोनों यूज़ करते हो, दोनों यूज़ करने की वजह से आपको एडिटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है, एडिटिव इफेक्ट देखने को मिलता होता है। अब जो कार्बीपेनिम होती है वो किन किन के लिए अगेंस्ट काम करती है, तो उसको आपने याद रखना है S E C, S E C से, एस से सिरेशिया, ई से एंटीरोबैक्टर और सी से है सिट्रोबैक्टर, इनके अगेंस्ट ये काम करती है, तो इनके लिए ड्रग ऑफ चॉइस के तौर पर काम आती है। एक और ड्रग होती है उसका नाम है सिलेस्टेटिन होती है। सिलेस्टेटिन क्या करती है, इसको इनहिबिट कर देती है, किसके एंजाइम को, ये वो एंजाइम जो इसको मेटाबोलाइज करता होता है किडनी के अंदर, उस एंजाइम का नाम है रीनल डाईहाइड्रोपेप्टिडेज वन। तो इस एंजाइम को ब्लॉक करती है सिलेस्टेटिन। तो असल में सिलेस्टेटिन इमिपेनिम की हाफ लाइफ को बढ़ा देती है और इसको और इसको टूटने नहीं देती।
अब इनकी टॉक्सिटी को देख लेते हैं। इनकी टॉक्सिटी क्या पे होगी, इनकी टॉक्सिटी ये क्या होगी, क्रॉस रिएक्टिविटी होगी पेनिसिलिन के साथ, लेकिन ये पार्शियल होती है, जबकि इसके कंप्लीट क्रॉस रिएक्टिविटी थी किसके, सेफालोस्पोरिन की। इसके साथ सी एन एस इफेक्ट देखने को मिलता है, कन्फ्यूजन, सीजर, इंसेफेलोपैथी, ये भी इसमें कॉमन होती है। इसके बाद देख लेते हैं बीटा लैक्टेम इनहिबिटर। तो beta lactam, beta lactamase inhibitor बोलना चाहिए था। बीटा लैक्टेमेस इनहिबिटर में कौन कौन से एग्जाम्पल थे, क्लोवेलेनिक एसिड था, सल्वैक सल्वैक सल्फैक सल्बैक्टेम, सॉरी इतनी मिस्टेक्स हो रही है, मैं वीडियो एडिट भी नहीं कर सकता। सल्बैक्टेम और टेजोबैक्टेम ये यूज़ होती है। अभी यूज़ क्यों होती है, क्योंकि बाज़ औक़ात आपको पता है कि जो पेनिसिलिन होती है, सेफालोस्पोरिन होती है, ये ससेप्टेबल होती है पेनिसिलिनेस एंजाइम के। मतलब अगर जो बैक्टीरिया होता है वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हासिल करने के लिए बीटा लैक्टेमेस प्रोड्यूस करता है, तो उस बीटा लैक्टेमेस को इनहिबिट कराना ज़रूरी होता है। तो क्लोवेलेनिक एसिड है, सल्फेबैक्टेम और टेजोबैक्टेम ये यूज़ करते हैं। और इस ये इनका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, उसने उस बीटा लैक्टेमेज को तोड़ देना या इनएक्टिवेट कर देना जो प्लाज्मिड से इनकोड होता है, लेकिन जो क्रोमोसोम से इनकोड होता है वो उसको इनएक्टिवेट नहीं कर सकते। क्रोमोसोम से इनएक्टिवेट मैं क्या किया है यहाँ पर, यहाँ पर लिया हुआ है सूडोमोनास, सिरेशिया और एंटीरोबैक्टर, और इन इन तीनों के अगेंस्ट कौन से काम करती थी, ये आपने यहाँ से सूडोमोनास सिरेशिया तो आपने देख लिया था, तो इसके लिए काम करती है एस्ट्रियोनाम। इसके साथ अदर सेल वॉल और मेम्ब्रेन एक्टिव एजेंट, तो मेम्ब्रेन एक्टिव एजेंट कौन सा, डेप्टोमाइसिन है, बाकी सारी सेल वॉल एक्टिव एजेंट है। सेल वॉल जिस पर इन्होंने सेल वॉल की सिंथेसिस को ब्लॉक कर देना। जो वैनकोमाइसिन होती है ये ग्लाइकोप्रोटीन नेचर का है, ठीक है, बैक्टीरियल ग्लाइकोप्रोटीन होती है, ठीक है। अभी बैक्टीरियल नहीं बैक्टीरिसाइडल ग्लाइकोप्रोटीन है जो बैक्टीरिया को किल करने के लिए इस्तेमाल होती है। इसने करना क्या है, इसने जो नेसेंट पेप्टिडोग्लाइकेन के पेंटापेप्टाइड होता है, पेंटापेप्टाइड साइड चेन है, पेंटापेप्टाइड साइड चेन के टर्मिनल के ऊपर एलानिन एलानिन रेसिड्यू लगा होता है। इसने डी एलानिन एलानिन को क्या कर देना, एलानिन को यहाँ पे लैक्टेट के अंदर कन्वर्ट कर देना, जिसकी वजह से ग्लाइकोसाइलेशन इनहिबिट हो जाएगी, स्पेसिफिकली ट्रांस ग्लाइकोसाइलेशन। ट्रांस ग्लाइकोसाइलेशन की वजह से पेप्टिडोग्लाइकेन चेन की एलोंगेशन नहीं हो पाएगी और क्लोज लिंकिंग भी सही तरह से हो नहीं सकेगी। अब जो वैनकोमाइसिन है वह बैक्टीरिसाइडल ड्रग है, इसका भी कोई ना कोई एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट मैकेनिज्म होता है। वो क्या मैकेनिज्म होता है, वो स्टेफाइलोकोकाई के अंदर होता है, एंटीरोकोकाई के अंदर होता है। किस तरह से कि जो वैनकोमाइसिन की बाइंडिंग साइट होती है, ठीक है, तो बाइंडिंग साइट पे एफिनिटी को ख़राब कर देती है। ये क्या करती है, एलानिन को रिप्लेस कर देती है लैक्टेट से, और लैक्टेट से रिप्लेस करने के बाद क्या होता है, ये उसको सही तरह बाइंड नहीं कर सकती इस एलानिन एलानिन रेसिड्यू के ऊपर, ठीक है। जो वैनकोमाइसिन है इसको नैरो स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी है, तो ये स्पेसिफिकली उनके लिए इस्तेमाल होती है जिनकी मेथिसिलिन से रेजिस्टेंट होती है। मिसाल के तौर पर MRSA, methicillin resistant staphylococcus aureus, और इसके साथ साथ third generation cephalosporin for example ceftriaxone के साथ मिलकर इस्तेमाल होती है न्यूमोकोकाई के अंदर, ठीक हो गया, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया के अंदर इस्तेमाल होती है। इसके साथ क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल में भी इस्तेमाल होती है। इसके साइड इफेक्ट या टॉक्सिटी क्या होती है, इसके साइड इफेक्ट या टॉक्सिटी आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक सिंड्रोम दिख रहा है, इसका नाम है रेड मैन सिंड्रोम और रेयर नेफ्रोटॉक्सिटी। रेड मैन सिंड्रोम का मतलब क्या है कि अगर रैपिड इन्फ्यूजन करते हैं तो उसकी वजह से पूरे फेस के ऊपर फ्लशिंग होना शुरू हो जाती है। क्यों? क्योंकि हिस्टामिन को रिलीज़ करवा देती है, तो पूरा का पूरा फेस आदमी का बिल्कुल रेड हो जाता है। That is why this is called red man syndrome. इसके साथ साथ नेफ्रोटॉक्सिटी भी हो सकती है, ओटोटॉक्सिटी भी हो सकती है।
इसके बाद है फोस्फो फोस्फोमाइसिन है। फोस्फोमाइसिन और जो साइक्लोसिन है दोनों के दोनों एंटी मेटाबोलाइट होती है, एंटी मेटाबोलाइट, और इन्होंने इनहिबिट करना होता है। फॉर एग्जांपल फोस्फोमाइसिन इनहिबिट करना है साइटोसोलिक इनोल पायरुवेट ट्रांसफरेज को। अगर इस एंजाइम को ब्लॉक कर देंगे तो इस एंजाइम की वजह से एसिटाइल म्यूरामिक एसिड नहीं बनता होता, जो कि एसेंशियल प्रीकर्सर मॉलिक्यूल है पेप्टिडोग्लाइकेन के सिंथेसिस के लिए। अब इसके लिए भी कोई ना कोई रेजिस्टेंट मैकेनिज्म होगा, तो इसके लिए रेजिस्टेंस होती है कि ड्रग की जो इंट्रासेलुलर एक्युमुलेशन है उसको कम से कम कर दूँ, उसको सेल से बाहर पंप करवा दूँ, ठीक है। इसके बाद बेसिट्रेसिन है। बेसिट्रेसिन पेप्टाइड एंटीबायोटिक होती है। इसने भी क्या करना है, जो सेल वाल की लेट स्टेज है वहाँ पे जाके इंटरफेयर करना है, उसके सिंथेसिस को ब्लॉक कर देना है। साइक्लोसेरिन ये भी एंटी मेटाबोलाइट है, इसने क्या करना है, एलानिन को इनकॉर्पोरेट नहीं होने देना पेंटापेप्टाइड के अंदर, ठीक हो गया। इसके साथ डेप्टोमाइसिन, ये मेम्ब्रेन एक्टिव है, सेल मेम्ब्रेन के ऊपर जाके काम करती होती है। ये उनके अगेंस्ट काम करती है जिनके खिलाफ वेनकोमाइसिन की रेजिस्टेंस होती है। मिसाल के तौर पर वेनकोमाइसिन जिसमें काम नहीं कर सकती उसमें इंपॉर्टेंट होती है, फॉर एग्जांपल एंटीरोकोकाई या स्टेफाइलोकोकाई के अंदर। ये ड्रग करती क्या है, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन में चली जाती है, वहाँ पे पोटेशियम को लीक करवा देती है। पोटेशियम को लीक करने की वजह से सेल की डेथ हो जाती है। किस तरह से डेथ होती है, ऑस्मोटिक डेथ हो जाती है। इसके बाद डेप्टोमाइसिन, जो डेप्टोमाइसिन का यहाँ बता रहा है कि जो डेप्टोमाइसिन का साइड इफेक्ट क्या है, डेप्टोमाइसिन मायोपैथी करवा देती है। मायोपैथी की वजह से क्रिएटिन फॉस्फोकाइनेस का लेवल ज़्यादा होना शुरू हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कि हमारे मसल के अंदर ही क्रिएटिन काइनेस के काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज होते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा ब्लर हो गया था, तो उसके लिए माफ़ी माजरत। तो ये हमने पूरा चैप्टर पढ़ लिया। अब हम इस चैप्टर के कुछ एम सी क्यूज़ वगैरह को पढ़ लेते हैं। सबसे पहला एमसीक्यू आपको नजर आ रहा होगा ये वाला कि फोर ईयर ओल्ड पेशेंट है जो कि डायग्नोज हुआ है ओटाइटिस मीडिया, ओटाइटिस मीडिया से डायग्नोस है जिसको अमोक्सिलिन चाहिए। पहली बात ओटाइटिस मीडिया या इन्फ्लेमेशन ऑफ साइनसिस या सॉरी इन्फ्लेमेशन ऑफ साइनसिस को तो साइनोसाइटिस बोलते हैं। ओटाइटिस मीडिया ये ईयर के लिए होता है, मिडल ईयर की इन्फ्लेमेशन को बोलते हैं। तो पहले हम ये देखते हैं ओटाइटिस मीडिया वाले में कौन सी ड्रग हमने पढ़ी थी। तो उसके अंदर इसने बताया हुआ है कि अमोक्सिलिन इस्तेमाल करते हैं। अब अमोक्सिलिन का यूज़ क्या था, पहले अमोक्सिलिन का यूज़ आपको पता होना चाहिए कि अमोक्सिलिन हमने यहाँ पे पढ़ा था कि जो अमोक्सिलिन होती है, एम्पीसिलिन होती है, ये इस्तेमाल करती है किसके लिए, कि जो इसका एक्शन होता है बिल्कुल पहले तो पेनिसिलिन जी वाला, पेनिसिलिन जी किन किन के लिए यूज़ हो रही है, ये इस्तेमाल हो रही है स्ट्रेप्टोकोकाई के लिए, मेनिंजोकोकाई के लिए, ग्राम पॉजिटिव रॉड्स के लिए और, और स्पायरोकीट्स के लिए इस्तेमाल होती है। साइफिलस के लिए ड्रग ऑफ चॉइस है। इसके साथ साथ एंटीरोकोकाई के लिए लिस्टेरिया मोनोसाइटोजिन, एंटीरोकोकाई और लिस्टेरिया के लिए ये साइनर्जिस्टिक होती है अमाइनोग्लाइकोसाइड के साथ। ई कोलाई ग्राम नेगेटिव है, Proteus gram negative, Haemophilus influenza respiratory tract है, ठीक है। तो ये सारे ग्राम नेगेटिव है, इनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जबकि कैप वाला फार्मूला था ये पिपरसिलिन और टिकारसिलिन के लिए था। पैप कैप का क्या मतलब हुआ, कैप का मतलब हुआ क्लेबसिला, एंटीरोकोकाई और इसके सॉरी एंटीरोबैक्टर है और सूडोमोनास। अब इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, पूछ रहे एमोक्सिलिन का कि प्राइमरी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है इसका, कि बीटा लैक्टेमेज को इनहिबिट करना। बीटा लैक्टेमेज को इनहिबिट करने वाली कौन कौन सी थी, हमने यहाँ पे पढ़ी थी क्लोवेलिनिक एसिड, सल्बैक्टेम में बार बार इसको कंफ्यूज करो सल्फर से, सल्बैक्टेम और टेजोबैक्टेम होती है, ठीक हो गया। लेकिन ये भी प्लाज्मिड वाले को इनहिबिट करती है, गोनोकोकाई, स्ट्रेप्टोकोकाई, ई कोलाई और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। इसको याद करने का तरीका है कि इसको आपने याद रखना है इस तरह से, गीस से, गीस से, ठीक है, गीस।
जी से गोनोरिया, एच से हीमोफिलस, ई से ई कोलाई और एस से स्ट्रेप्टोकोकाई। लेकिन एंटीरोबैक्टर और सूडोमोनास सिरेशिया इनके लिए किसी काम की नहीं होती, पी ई एस के लिए किसी काम की नहीं होती। Cell membrane synthesis, cell membrane के ऊपर किसने जाके इनकॉर्पोरेट होना, सेल मेम्ब्रेन के ऊपर जाके इनकॉर्पोरेट होना डेप्टोमाइसिन है जो कि लाइपोपेप्टाइड है, लेकिन उसने वैनकोमाइसिन रेजिस्टेंट स्ट्रेन को ख़त्म कर देना है, एंटीरोकोकाई और स्टेफाइलोकोकाई को, ठीक हो गया। आगे है एन-एसिटाइल म्यूरामिक एसिड सिंथेसिस। अब कौन सी है जो एन-एसिटाइल म्यूरामिक एसिड की सिंथेसिस को ब्लॉक करती है, वो है फॉस्फोमाइसिन है। यह एन-एसिटाइल म्यूरामिक एसिड की सिंथेसिस को ब्लॉक कर देती है और उसका रेजिस्टेंट का मैकेनिज्म क्या है कि इंट्रासेलुलर एकोमुलेशन को ब्लॉक कर दो। इसके बाद है पेप्टिडोग्लाइकेन ट्रांस क्रॉस लिंकिंग, इसको छोड़ देती है। पहले हम देख लेते हैं ट्रांस ग्लाइकोसाइलेशन। ट्रांस ग्लाइकोसाइलेशन कौन इनहिबिट करती है ट्रांस ग्लाइकोसाइलेशन को, तो ये वाला होता है वेनकोमाइसिन। करती क्या है, D L N I D L L I terminal जैसे जो भी जाके बाइंड करती है और ये ट्रांस ग्लाइकोसाइलेशन को ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से पेप्टिडोग्लाइकेन की लॉन्गेशन नहीं हो पाती और क्रॉस लिंकिंग भी नहीं हो पाती। तो ये एंटीरोकोकाई स्टेफाइलोकोकाई के लिए किसी काम की नहीं होती। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, सही ऑप्शन होगा हमारा पेप्टिडोग्लाइकेन वाला, ठीक है। अब यहाँ पे इसका आंसर में बता रहा है कि जो पेनिसिलिन होती है सेफालोस्पोरिन होती है, इन्होंने काम करना होता है पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन पर और इन्होंने काम करना होता है ट्रांसपेप्टिडेशन को इनहिबिट करना। ट्रांसपेप्टिडेशन फाइनल स्टेप होता है पेप्टिडोग्लाइकेन की क्रॉस लिंकिंग का। जो beta lactam antibiotics होती है, इन्होंने आउटोलाइसिन को भी स्टिमुलेट करना है। जो आउटोलाइसिन होती है या ऐसे एंजाइम होते हैं जिन्होंने बैक्टीरियल सेल वॉल को डिस्ट्रॉय कर देना है। इसके बाद देख लेते हैं next question two and question three कि a 33 year old male was seen in a clinic with a complaint of dysuria and urethral discharge of yellow pus. इसको कोई ना कोई गोनोरिया हो गया, ठीक है, यानी ग्राम नेगेटिव रॉड है तो इसका मतलब गोनोरिया है। तो गोनोरिया के लिए जो अप्रोप्रिएट ड्रग होती है वो कौन सी है, तो यहाँ पे आकर देखते हैं तो साइफिलस के लिए drug of choice penicillin G होती है। गोनोरिया के लिए जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो थर्ड जनरेशन होती है। थर्ड जनरेशन के अंदर सेफ्ट्रियाक्सोन, गोनोरिया मेनिंजाइटिस दोनों किसके वजह से होती है, ग्राम नेगेटिव कोकाई की वजह से, निजेरिया की वजह से, और निमोनिया के लिए भी इंपॉर्टेंट है थर्ड जनरेशन सेफ्ट्रियाक्सोन, जो कि फोर्थ जनरेशन के अंदर सेफेपिम आती है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा, single intramuscular dose of ceftriaxone. अब इसके अंदर पेनिसिलिन जी या अमोक्सिलिन क्यों नहीं दे सकते, क्योंकि आपको पता है कि बीटा लैक्टेमेज प्रोड्यूस होता है गोनोरिया से, तो इसके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती, ठीक है। इसके बाद है मेरोपेनिम, मेरोपेनिम भी किसी काम के नहीं है। अब जो गोनोरिया के लिए जो अल्टरनेटिव ड्रग्स होती है, पहला तो सेफ्ट्रियाक्सोन है, दूसरा इसी ग्रुप की है सेफेक्सिम है, इसके साथ साथ स्पेक्टिनोमाइसिन है और एजिथ्रोमाइसिन है, ठीक है। ये चार ड्रग्स होती है जो गोनोरिया के अंदर इस्तेमाल होती है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर साइफिलस हो गया, ट्रिपोनिमा पैलिडम का इन्फेक्शन है, तो उसके लिए क्या देंगे, तो साइफिलस के लिए ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, पेनिस, जो हमारी पेनिसिलिन जी होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं which of the following statement about beta lactam antibiotics is most correct. कि जो सिफ्लेक्सिन होती है दूसरी फर्स्ट जनरेशन होती है, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर सकती है। हमने कहा था कि जो फर्स्ट और सेकंड जनरेशन होती है, चाहे मेनिनजाइटिस हो या ना हो, ये क्रॉस नहीं कर सकती।
इसके बाद देख लेते हैं हम चार्ली को, जो कि इनकी आपको पता है कि जो पेनिसिलिन होती है अगर गैस्ट्रिक एसिड से थोड़ा सा क्या होती है, स्टेबल होती है, ठीक है, स्टेबल, तो उसकी वजह से आपको ओरल एब्जॉर्प्शन में थोड़ा बहुत आपको देखने को मिल सकता है। जो डेल्टा वाला है रीनल ट्यूबुलर एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन नहीं बल्कि सिक्रेशन को इनहिबिट करती है प्रोबेनिसिड एसिड, जबकि टिकारसिलिन है, टिकारसिलिन ये ग्राम नेगेटिव के लिए भी काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिव होती है, ब्रॉड एक्टिविटी होती है। तो सही ऑप्शन क्या हुआ, सेफ्ट्रियाक्सोन और नेफ्सिलिन, इनको दोनों को एलिमिनेशन कराने के लिए बिलियरी सिक्रेशन चाहिए होती है, ठीक है, तो ये हमारा सही ऑप्शन है। इसके बाद है नंबर फाइव, क्या thirty six year old women. अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर एक चीज़ दी हुई है कि उसमें ग्राम नेगेटिव बेसिलाई है, ग्राम नेगेटिव रॉड्स है, ठीक है, इसकी वजह से इन्फेक्शन हो गया, और यहाँ पर जो इन्फेक्शन है मोस्ट प्रोबेबली हीमोफिलस की वजह से है, तो उसके लिए ड्रग कौन सी यूज़ करेंगे ग्राम नेगेटिव के लिए। तो एक बात आपने नोट करनी है कि उसको पहले पेनिसिलिन दी थी तो उसको एलर्जी होगी, तो दोबारा पेनिसिलिन यूज़ नहीं करेंगे, तो ऑक्सासिलिन और टिकारसिलिन तो निकल गया। इसके साथ जो सिफेलोस्पोरिन है और मेरोपेनिम, मेरोपेनिम क्या है, ये कार्बोपेनिम है, इनकी क्रॉस रिएक्टिविटी देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से एनाफिलैक्टिक रिएक्शन मजीद हो सकता है, तो उनको भी यूज़ नहीं कर सकते। तो बेस्ट ऑप्शन क्या होगा, एस्ट्रियोनाम होगा। इसके बाद नेक्स्ट सिनेरियो है, नेक्स्ट सिनेरियो के अंदर स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया का इन्फेक्शन है, तो इसके अंदर ट्रीटमेंट में क्या देंगे सबसे पहले, तो इसके अंदर देंगे हम सेफ्ट्रियाक्सोन और वैनकोमाइसिन। नंबर सेवन में रेजिस्टेंस होती है न्यूमोकोकाई टू पेनिसिलिन जी, तो ये वाली स्टेटमेंट थी, इन्होंने ये वाली स्टेटमेंट उठाई हुई है कि किस वजह से होती है रेजिस्टेंस, आप यहाँ से देख सकते हो पेनिसिलिन जी ये होती है फॉर रेजिस्टेंस, ये होती है पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन की वजह से, ठीक है, penicillin binding protein. Number eight, number eight के अंदर सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड के अंदर ग्राम पॉजिटिव रॉड्स नजर आ रही है जो डिफ्थीरियोइड से रिजेंबल करती है, तो एंटीबायोटिक कौन सी यूज़ करेगी, तो ड्रग ऑफ चॉइस क्या होगी, वैनकोमाइसिन होगी। इसके बाद नेक्स्ट है कि एक पेशेंट है जिसको एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट चाहिए नेटिव वाल के लिए, ठीक है, उसमें कल्चर पॉजिटिव एंटीरोकोकाई का, तो उसके साथ एनाफिलैक्टिक रिएक्शन भी हो गया पेनिसिलिन जी का, तब से मतलब पेनिसिलिन जी मजीद इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो कौन सी एंटीबायोटिक हम करेंगे, तो वो होगी वैनकोमाइसिन। अब इसके बाद वैनकोमाइसिन के बारे में क्या चीज़ ठीक है, तो बैक्टीरियोस्टैटिक नहीं होती, बैक्टीरियोसिडल होती है, पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन से बाइंड नहीं करती, ट्रांसपेप्टिडेशन को ब्लॉक नहीं करती बल्कि ट्रांसग्लाइकोसाइलेशन को ब्लॉक करती है, और ओरल बायोअवेलेबिलिटी नहीं है बल्कि इसकी क्या होती है, पारेंटीरल वगैरह हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, active agent, active against methicillin resistant staphylococci. अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट चेकलिस्ट को देख लेते हैं। Describe the mechanism of anti micro anti bacterial action of beta lactam antibiotic. तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, कुछ क्या होगी, ट्रांसपेप्टिडेशन को ब्लॉक करेगी, कुछ क्या करेगी, ट्रांसग्लाइकोसाइलेशन को ब्लॉक कर देगी। मेनली इन सबका कॉमन मैकेनिज्म क्या होगा, ट्रांसपेप्टिडेशन beta lactam का। Right, describe three mechanism underlying the resistance के पोरिन का मैकेनिज्म हो सकता है, पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन का, या beta lactam वाला मैकेनिज्म। इसके बाद identify the prototype drug in each class of. Prototype क्या होती है इसकी, पेनिसिलिन जी है प्रोटोटाइप ड्रग, ठीक है, पेनिसिलिन जी होती है, जबकि इसकी प्रोटोटाइप में मेथिसिलिन, नेफ्सिलिन है, एमोक्सिलिन, एम्पिसिलिन, पिपारसिलिन और टिकारसिलिन होते हैं। तो ये हो गया इस चैप्टर का बेसिक ओवरव्यू। तो इस चैप्टर का ये पार्ट थ्री था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और कमेंट सेक्शन में बता देना कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे होनी चाहिए। थोड़ा सा मेरा गला ख़राब था तो आवाज़ थोड़ी सी ख़राब आ रही होगी, तो उसके लिए माजरत, बहुत ज़्यादा माजरत। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अल्लाह हाफिज़।